हमारी में क्यारेक्टर लिंडा को उसका हस्बंड जबर्दस्ति कर एडल फिल्म करने के लिए मज़ूर करता है इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंड्रोल कर रहा था क्या अब इससे वो बच पाएगी या हम आज के हमारे मूवी लवलेस जो 2013 की एक होलिवूड ट्रू स्टोरी पर बेस मूवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको विडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना कि सिदेरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मैन कारिक्टर लिंडा को देखते है जो एडल फिल्म इंडरस्टी में आप काम कर रही थी उसकी मूवी बहुत ही जादा हीट हो चुकी थी पर अब भी हो बहुत ही जादो दुखी है अब इसके बाद यहाँ पर हो कैसे पहुचे इसका फ्लाश बैक हमें दिखाय जाता है एक दिन लिंडा की मदर घर उपर नहीं थी तो सुविंग पूल के पास लिंडा और उसकी फ्रेंड पैट्स ये दोना हैंग आउट कर रहे थे पैट्सी अपनी इनर्वेयर निकाल लेती है तो लिंडा को पसंद नहीं आता एक साल बेले उसके साथ एक हथसा हुआ था उसके बाद वो बहुत ही जादा डूर कर रहती है उसका एक बोई फ्रेंड था जिसके साथ भी बाद आगे बढ़ाने में और डर रही थे थोड़ी दर में लिंडा की मदर काम से ज़रा जल्दी घर पर आके लिंडा को इस तरीके से देख कर उसे बहुत आट थी थोड़ी दर में लिंडा और उसकी फ्रेंड स्केटिंग करने के लिए गये हुए थे एक बैंड बहुत ही अच्छे से प्लेई कर रहा था पैट्सी वहाँ के इंपलॉई से गयती है कि इनमें कुछ तो मिसिंग लग रहा है इनके अवास नाशने वाली लट क्या नहीं है पैट्सी बहुत ही फोरवड थी तो जहां का स्टेज बन नाशने लग गये लिंडा ने भी थोड़ी दर में उसे जॉइन किया यहाँ पर हमारा और एक मेंन कैरेक्टर मुझूद था इसका नाम था चक चक की नजर लिंडा पर पड़ी और सो बहुत ही अच्छी लगती है चक उनसे कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो इसके बहुत ही जादा पैसे मिल दिया है लिंडा कहती कि क्या है सच-पूश में पॉसिबल भी है लिंडा पुछती कि मुझे देखने के लिए कौन पैसे देगा चक कहता है कि तुम्हें देखने के लिए मैं बहुत सारे पैसे दे सकता हूँ इसके बाद चक उनका फ्रेंड बन गया था एक राध दिनोंने पाटी रगी थी जिसमें लिंडा रात में जा रही थी पर मदर ही देख लिए और उसे प्रेशन करने लजा ढहルク दिया यह किस की बाटी है किसके साथ जा रही है पच्चा कहता है तो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग हो इसके बाद उसे घर चोड़ने के लिए आ गया उसने नोटिस किया था कि लिंडा बहुत ही चुप रह रही थी उससे बुछता है कि ऐसा क्या हुआ लिंडा ने कहा कि गल्दी से मैं एक साल पहले प्रेगनन्ट हो गई थी मेरी मदर ने मेरे बेबी का ओड ओप्शन के लिए डाल दिया चक के साथ कोई भी रिलेजिशन्शिप स्टार्ट करने से पहले उसके साथ honest रहना चाहती थी चक कहता है कि मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता मैं तुम्हारे parents से मिलना चाहता हूँ जिस तरीकी से चक है तो लिन्डा को लगता है कि उसके parents को चक पसंद नहीं आएगा चक हैता है विए 100% guarantee देता हो कि मैं उसे पसंद आऊँगा अगर नहीं आया तो तुम्हें एक रात मेरे घर पर बिताओ ली और आया तुम वही हम करेंगे लिन्डा इस पर बहुत ऐसी निनर के बाद चक कहता है कि मैं आर्मी में था क्योंकि लिन्डा के फादर भी आर्मी में थे उसने कहा कि आपके पास तो वार की बहुत सारी स्टोरीज होंगी मेरे बास वैसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ उन्हें इंप्रेज करना जाता था इसके बाद ये दोनों कीचन में गया परेंज टीवी देख रहे थे तो कीचन में ये दोनों इंटिमेट हो जाते है इसके बाद चक लिन्डा को मुवी देखने के लिए लेकर जाने वारा था पर उसे अपने घर वो लेकर आता है ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे तो लिन्डा ने कहा कि मेरी बॉड़ी पर स्कार है उसे हो थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता चक कहता है कि तुम जैसी हो वैसी बहुत ही जादा ब्यूटिफुल हो राद में घर आने के लिन्डा को ज़रा लेट हो गया उसके मदर उसे बहुत मार दिया पर पारडी चल रही थी पारडी में लिन्डा की फ्रेंड पैटसी भी आई हुई थी वो चक के बास जाती है तो चक ने एडल फिम लगाई हुई थी पैटसी को इतना अच्छा नहीं लगता था चक पैटसी के पास जाने लग गया और उसे किस करने लग गया पैटसी उसे दूर फेक कर लिंडा के पास आ जाती है उसने कहा कि वहाँ पर मच जाओ लिंडा न इस तरीके की मूवी फर्स टाइम देखी थी चक से कहती है कि अच्छी लड़किया यह सब नहीं करती है चक ने कहा कि तुम्हें यह सब करना नहीं आता क्योंकि तुम्हारी प्राक्टिस हुई नहीं है मैं तुम्हें टीच कर सकता हूँ इन मूवीज में जो भी दिखाया जाता हूथा ये सब करना लिंडा को अच्छा नहीं लगता था पर फिर भी चक के कहने पर उसे खुश करने के लिए कर लेती है एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे तो इन्होंने शादी कर लिए और इसके बाद थोड़ा टाइम गुज नहीं कर सकती लिंडा को लगता था कि चक डांस करने वाली लटकियों को सप्ला करता है पर अब उसे पता चला कि उनकी प्रोस्टुशन में भी उसका हाथ है चक ने कहा कि उन्हें हमेशा पैसों की जरूत होती है तो मैं उन्हें हेल्प करता हूँ इसमें कुछ भी गलत नह पैसों की जरूत है चक कहता है कि अब हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा नेक्सरीन में चक लिंडा को एक प्रोडिक्शन कंपणी में लेकर गया था अड़न फिल्म की कास्टिंग के लिए लिंडा को और बेज दिया और चक से कहता है कि यह लड़की नहीं चलेग आजकर लोगों को सब कुछ आर्टिफिशल देखने की आदत पड़ गई है लिंडा को तो डालोग बोलना भी नहीं आता है चक कहता है कि मैं तुम्हें टेमो दिखाता हूँ लिंडा और वो जब इंटिवेट होते थे तो एक बार उसने इसे रेकॉर्ड किया था यह टेप करते हैं लिंडा के फेज पर जार्ण फ्रिकल्स थे इसे छुपाने की कोशिश की जा दिया जब किस बात पर बहुत ज़ादा गुसाया के लिंडा के बारे में वही जीज बहुत ईज़ादा ब्यूठी ठीव है उसके फ्रिकल्स सीन ने दे लिंडा किस सब चीज़े फेड हो जाएगी है मुवी के पहले कुछ सीन शूट होता है अगली दिन लिंडा का हीरो के साथ इंटिमेट होने का सीन था इनकी स्पॉंसर एंटोने ने कहा कि अगर लिंडा के पास चक भी होगा तो एक प्रॉलम हो सकती है फिर उनका एक आद में जिसका नाम तबूची इस चक से बात करता है कहता है कि हमारे पास मुवी शूट करने के लिए रिल्स नहीं है तो जाकर उसे लेकर आओ चक कहता है कि कल लिंडा को मेरी जरुवत पड़ेगी पर फिर भी उसकी बात नहीं मानता अगली दिन शुटिंग स्टार्ट हुए और लिंडा की स्किल देखकर सब लोग हिरान हो गई थे लिंडा के सामने हिरो भी फर्स सीन में जादा पुफार्म नहीं कर पाया था ये सब सक्सेस्फुल हुआ और रात में ये सब पार्डी करते है जग लिंडा से करता है कि आंतोने के पास आकर बेटो पर लिंडा उसे मना करती है रात में रूम से चक और लिंडा की चिल्लाने की आवज या रही थी सबको लगता है कि वो एंजॉय कर रहा है चक अन्थनिस केंटा है है हमें बहुत ही कम पैसे मिलें और आप लोग बहुत कमा ओगे अन्थनि बहुत सट्रिक था कहता है मैंने पूरी मुवी स्पॉंसर की थि इससे पैसा तुम्हे कमाने वाला हूग मुवी बहुत ही बड़ी हीट हो जाती है और लिन्डा के इंट्रियूज विगरा स्टार्ट होने लग गये लिन्डा का अब सपना था कि उसे एक्चॉल मुवी स्टार बनना है लिन्डा के पारेंस को इसके बारे में जब पता चला तो बहुत ही ज़ादा दुखी हो गए थे एक दिन इनके प्रावेट स्क्रिनिंग के पार्टी थी जहाँ वो लिन्डा हीू हैपनर से मिली ये प्लेबॉय मैजीन का एडिटर था लिन्डा उसे देखकर बहुत एक्साइटेट हो जाती है आज पुरा प्रेमियर एक दुसरे की साथ ही थे क्यों लिन्डा से एता है कि तुम एक्चॉल में मुवी स्टार बन सकती हो वो इसके लिए उसे हेल्प कर सकता है अब इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर चुक है ये सब काम हो नहीं कर दी और अब वो एक बूक लिक रही थी बूक लिकने से पहले उसके पब्लिशर ने उसे वो सच बोल रही या छोट इसकी टेस्ट लेने के लिए गई अब तक जो भी सिच्वेशन हमें बताई जा रही थी इसके पैरलेल में एक्च्वल में लिंडा के साथ क्या हुआ था ये अब हमें पता चलेगा लिंडा के साथ चक ने जब शादी की थे तो उसे हर एक चीज करने के लिए फोर्स करता था एक दिन तो हर्ड भी हो गई थी तो इस बात से उसे बहुत ही बुरा लगा था चक उसे गयता है कि तुम मेरी वाइफ हो मैं तुमें सिर्फ पैशन दिखा रहा था मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ लिंडा ने भी इन साथ बातों को समझ लिया जब इन्हें financial problem आए तो चक लिंडा को ready करकर एक club में लिकर गया एक डॉक्टर से वो बात करने लगे थे उस डॉक्टर को लिंडा बहुत ही पसन आई थी तो चक ने लिंडा को उसके साथ intimate होने के लिए जबरदस्ती कि वो लिंडा से प्रॉस्ट्यूशन करवाने लग गया था अगर वो इस सब नहीं करती तो चक उसे बहुत ही ज़ादा हर्ड कर देता इन सब से तंग होकर लिंडा एक राद अपनी मदर के पास आगे मदर को पता चल गया कि कुछ ना कुछ तो गड़वड है बुचत है कि हुआ क्या लिंडा ने कहा कि क्या कुछ दिनों के लिए मैं यहाँ पर रह सकती हो लिंडा की मतर गयती है कि जब मैं 18 साल की थी तब ही प्रिगनन्ट हो गई थी तुमारी सिस्टर को लेकर मुझे इस सोसाइटे में रहना पड़ा था और मुझे बहुत ही जादा तकलिफ हुई थी तुमारे फादर बाद में मिले और इस वज़े से सब कुछ ठीक हो गया था तुमारा हजबन ही तुमें समाल सकता है अगर तुम बिना हजबन के हमारे घर पर रहोगे तुमारा जीना बत्तर हो जाएगा वो को चाहता था और शायद तुमने वही नहीं किया और इस वज़े से तुम यहाँ पर आ गई हो अपने बदी को तुमें खुच रखना चाहिए वो जो भी कहता है तुमें करना चाहिए इस बात को लेकर उसकी मदर बहुत ही जादा स्ट्रेक थे लिन्डा बहुत रोती है सिर्फ एक रात के लिए यहाँ पर रहना चाती है पर उसकी मदर उसे अलाउड नहीं करती है जग का क्वाल है तुम मदर ने उसे ले जाने के लिए कहा गराने पस जग उसे आता है तुम अब एक मूवी करोगी मैंने तुमारे लिए पाड लाने के लिए बहुत ही जादा महिनत की है जग ने उसे गन लगा कर थमका हुआ था इसके बाद हम लिन्डा को मूवी सेट पर रोता हुआ देख सकते है सब कुछ उसके साथ जबरदस्ति किया जा रहा था हमने प्रिवेसली वेका था कि लिन्डा ने चग को एंटोनी के पास आकर बेटने के लिए मना कर दिया था उस रात चग लिन्डा को बहुत मारता है एक दिन लिन्डा अपने फ्रेंड पैटसे से मिलने के लिए गई हुई थी तो चग भी उसके साथ ही आया पैटसे उसे गया थी कि मैं तुमारे लिए बहुत ही वरीड हूँ लिन्डा कहती कि यह सब मुवे में कर रहे हूँ क्या इसी वज़े से पैटसे ने कहा कि वो नहीं है चग बहुत ही वियर्ड है क्या ओ तुमें सब कुछ करने के लिए जबल दोस्ति कर रहा है बाहरागर चग यह सब बाते सुन रहा थे तो लिन्डा डरकर कहती है कि मैं बहुत ही लखी हूँ कि चग मेरा हजबंड है एक दिन पार्टी में चग एंटोनी के साथ पैसो को लेकर बात कर रहा था एंटोनी ने कहा कि मैंने अल्रेडी लिन्डा से बात की हुई है अगली मूवी में मैं उसे डबल पैसे देने वाला हूँ लिन्डा ने चग को इसके बारे में बताया नहीं था तो उससे बहुत मारता है चक ने इनके मूवी के स्पॉंसर से पैसे लेकर अपने लिए घर विगरा भी बाई कर लिया था एक आत में उसके कॉंटेक में आया था जिसके साथ मिलकर वो टॉइस विगरा सेल करकर बहुत सारे पैसे कमाने वाला था जबरद्वस्ति लिंडा की एक फिक बायोग्राफी लिखना भी वो स्टार्ट करते है एंटोनी चक के पास आकर उसके पैसे फिर से वापस मांगता है चक ने कहा कि थोड़ी दिनों में मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा पर एंटोनी कहता है कि लिंडा को सिर्फ और एक मुवी करने के लिए मना लो वैसों के बारे में तुम्हें वरी करने के कोई भी जरूद नहीं पड़ेगी लिंडा की मुवी का जब प्रेमियर हुआ था तो ह्यू हैफनर भी सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था इन सब बातों से बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई थी एक रात घर आने पर अपने पैरेंट्स को कॉल लगा दिया उसके फादर कहता है कि मुझे तुम्हारी मूवी के बारे में पता है तुम्हें ये सब करता में देख नहीं सकता क्या तुम्हारी परवरिश में हमसे कुछ गल्ती हो गई थी ये सब सुनकर लिंडा को बहुत पुरा लगा जग लिंडा से आता है अब तुम्हें और एक मूवी करनी पड़ेगी पर लिंडा इस बात को माननी रही थी उसने कहा कि चलो हमें एक और पार्टी में जाना है उसे एक होटेल रूम में गया और वहाँ पुरुस का सोधा किया वहाँ बहुत सारे लोग थे लिंडा को उसने गन लगा कर धंकाया सब मिलकर लिंडा को जवर्दस्ती करते है एक तरीके से उसे मना करने के लिए उसे सजा दे रहा था ये जब घर बोचे तो लिंडा वहाँ से भागने की कुशिश करती है पर चक ने उसे रोक लिया नीज लिंडा को आटोग्राफ ले लेता है सुबावने पर जग जब सोया हुआ था तब लिंडा वहाँ से भाग के डारिक लोग अन्तोनी के पास आए एंतोनी कहता है कि मैं सिर्फ और एक मुवी करने है उसके बाद दुम इंडिबेंडन जी सकोगी लिंडा ने उसकी सारी सिच चल गया वह रात में कर लेकर लिंडा के रूम में पर यह रूम एंदोनी कहा था एंदोनी ने और रूम को शिफ्ट कर दिया था वो गयता है कि तुम अब कभी भी लिंडा के पास नहीं जाओ कि उसनों से बहुत मारा वो इसके बाद 6 साल गुजर गए थे लिंडा वो एक् स्टोरी के बारे में सबको पता चलना चाहिए लिंडा की बुक फेमस हो है और उसकी टीवी पर इंटर्यू आ दिया लिंडा से बुचा जाता है कि जब यह सब चल रहा था तब उसने क्यू आवाज ने उठाई थे लिंडा कहती की सोसाइटी में हमें पताय जाता है जैसे ह हमारा पती का है वैसे हमें सब कुछ करना पड़ेगा यह इंटर्यू लिंडा की मदर सुन रही थी यह बात मदर नहीं उसे कही थी तो इस वज़े से उससे बहुत ही जादा गिल्टी महसुस होता है लिंडा ने कहा कि मेरे साथ जो भी हुआ उस वक में बहुत ही छोटी थी वो एक चीज मेरी पूरी लाइफ डिफाइन नहीं कर सकती यही मैसेज अपने बुक से होती ना चाहती थी इतने साल लिंडा के बैरेस ने उससे बात नहीं की थी उस इंटर्यू के बाद वो लिंडा को घर पर बुला ले गया एक दुसरे को गले लगा करिये सब बहुत रो किसे एक फैमिल्यू बन चुके थे इसे एक मुमेंट पर एक मुवी एंड हो जाती है